हाय, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वनकम। आपका अपना DR NAVNEET KALRA और आप देख रहे हैं अपना show DR NAVNEET KALRA SHOW। आज का टॉपिक, टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट, गार्लिक, लहसुन के क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है और कैसे खाना चाहिए, यही बताने जा रहा हूँ। देखते रहिएगा पूरा वीडियो, मिस मत करिएगा, फिर बाद में आप पूछते हो ये क्या हो गया और वो क्या हो गया। गार्लिक, गार्लिक एक अनियन फैमिली, प्याज जिस फैमिली का उसी की भाई बहन ये गार्लिक भी है। ज़्यादातर लोग इसको खाते हैं, कुछ लोगों को छोड़ के, कुछ समुदाय जैसे हमारे जैन समुदाय वहाँ पे नहीं खाते प्याज और लहसुन। लेकिन मैं बताने जा रहा हूँ गार्लिक के फ़ायदे क्या हैं और नुकसान क्या हैं और कैसे खाना चाहिए और कितना खाना चाहिए। देखो, गार्लिक में बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ ऐसी हैं जो मेडिसिन की तरह यूज़ होती हैं। गार्लिक हम सब्जी में डाल के भी खाते हैं, सुबह लोग कच्चा भी खाते हैं इसको, और इसका पाउडर भी आता है, इसका ऑयल भी आता है गार्लिक का, तो बड़े सारे फॉर्म में ये लिया जाता है। लेकिन बेस्ट फॉर्म यही है कि अगर आप इसको रॉ खाएं, सुबह उठ के अगर इसका एक फाक, फाक कह रहा हूँ, इसका एक क्लोव ले लें, उसको छोटा-छोटा बारीक काट लें और पानी के साथ गटक जाएं तो ज़्यादा बेटर होगा। आ, चबाने की कोशिश ना ही करें तो बेटर है, क्योंकि चबाने से क्या होता है कि इसमें काफ़ी गंद, गंदी स्मेल आ सकती है आपके मुंह से और थोड़ा एसिडिटी भी कर सकता है अगर ज़्यादा खाएंगे तो। तो एक इसकी जो क्लोव है, एक सिंगल जो इसकी फाक है उसको काटे और ले लें। और ज़्यादा खाने से पेट में एसिडिटी हो सकती है, अल्सर बन सकता है, तो थोड़ा सा प्रिकॉशन के साथ लें कि ज़रूरत से ज़्यादा खाने से प्रॉब्लम भी आ सकती है। लेकिन आज मैं बताऊंगा इसमें मेन जो प्रॉपर्टीज़ हैं, इसमें केमिकल होता है एलिसिन नाम का केमिकल, जिसकी वजह से इसकी ज़्यादातर अच्छी प्रॉपर्टी जो हैं वो हैं। इसमें मैग्नीज होता है, विटामिन सी होता है, सिलेनियम होता है, कैल्शियम होता है, कॉपर होता है, विटामिन बी वन होता है, विटामिन बी सिक्स होता है और पोटेशियम होता है। तो बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर और भी होती हैं। जो मेन इसका है वो है एक एंटीऑक्सीडेंट है, इम्यून बूस्टर है, एंटीवायरल प्रॉपर्टी है, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो एक तरह का ब्लड प्यूरीफायर है, ब्लड को साफ़ करता है। और कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है, सर्दियों में अगर आपको नज़ला जुकाम हो जाए, कोल्ड हो जाए, तो आप वहाँ पे भी ले सकते हैं। जिंजर टी बना के उसके अंदर अदरक डाल के, शहद डाल के और साथ में लहसुन डाल के आप चाय भी पी सकते हैं उसकी, तो वो बहुत आराम करती है, देखा गया है कॉमन कोल्ड के अंदर, नंबर वन। नंबर टू, एथेरोस्क्लेरोसिस, यानी जो हमारी नाड़ियों में खून जम जाता है और नाड़ियाँ बड़ी एज के साथ साथ स्टिफ होती जाती हैं, तो उसमें भी ये देखा गया कि ये उनकी स्टिफनेस को कम करता है, यानी खून की जो क्लॉटिंग होता है उसको ये रोकता है, एक तरह का ब्लड थिनर का काम करता है। दूसरा, शुगर कम करता है, डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए बहुत अच्छा है, तो शुगर को भी कम करता है। और प्री डायबिटिक पेशेंट अगर दवाई नहीं खाना चाहते, जिनका बॉर्डर लाइन शुगर है, तो वो इसको रेगुलर खा सकते हैं गार्लिक को। तीसरा, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, जो बुरा कोलेस्ट्रॉल होता है, बैड कोलेस्ट्रॉल होता है, उसको भी कम करता है। चौथा, ब्लड प्रेशर को भी कम करता है, ऐसा देखा गया है, तो जिनका बीपी हाई रहता है उनके लिए भी अच्छा है।
और जिनको फैटी लीवर है उनके लिए भी देखा गया ये अच्छा है। Non alcoholic fatty liver disease जो होती है तो उसमें भी देखा गया इसका अच्छा रोल है। और कुछ कैंसर यानी कि स्पेशली प्रोस्टेट कैंसर में देखा गया है कि ये प्रिवेंशन करता है। एंटीऑक्सीडेंट होता है, मैंने बता दिया। एंटी एजिंग भी है। मेरी उम्र का पता लग रहा है? रोज़ मैं लहसुन खाता हूँ, लहसुन लहसुन हमारे पंजाबी में बोलते हैं लहसुन। थोड़ा सा लहसुन की गड्डी रोज़ खा लिया करो, जवान रहोगे। अब पता नहीं क्या क्या करूँगा मैं जवानी के लिए। और फिजिकल परफॉर्मेंस को भी बढ़ाता है, यानी कि जैसे एथलीट होते हैं तो वो भी खाएंगे तो ये देखा गया कि थकान को भी कम करता है लहसुन। डिटॉक्स तो मैंने बता दिया कि आपके ब्लड को साफ़ करता है, डिटॉक्स करता है, गंदगी को बॉडी से निकाल देता है। वेट लॉस में भी काम आता है, मालूम है, वजन कम करने में भी काम आता है। क्यों? इसको खाने से पहले तो <laughs> खा लो तो भूख ही ख़त्म हो जाती है, क्योंकि फुलनेस आ जाती है, भूख ख़त्म कर देता है। तो एक तरह से, और दूसरा एक तो ये कारण है जिसकी वजह से वेट कम कर सकता है, दूसरे मेटाबॉलिज्म को बढ़ा देता है जिसकी वजह से भी आपका वजन कम हो सकता है। तो ये मैंने कुछ बातें बताई आपको कि इसके क्या-क्या यूज़ हैं, लेकिन फिर बोलूँगा कि बेस्ट अगर आप इसको खाना चाहें तो सुबह एक फाक खाली पेट एक गिलास पानी के साथ गटक जाएं और बहुत ज़्यादा लेने की कोशिश भी ना करें, तो क्योंकि कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं पेट में ख़ास तौर पे, और मुंह से इतनी बदबू आएगी। अभी वैलेंटाइन डे था, मतलब अगर आप इतना लहसुन खा के जाओगे सोचो कि सामने वाले पे क्या असर पड़ेगा। तो खाना नहीं है, चबाना नहीं है, इसको निकल जाना है जिससे कि स्मेल ना आए मुंह में, ठीक है। तो दूसरों का भी ख्याल रखो, अपना तो ख्याल आप रख ही रहे हो। तो ये एक छोटा सा टॉपिक था <clears throat> garlic के ऊपर, तो मैंने इसके आपको बेनिफिट्स बताए, कैसे खाना ये भी बता दिया, कितना खाना, एक फाक रोज़ की खा लो उतना भी सफिशिएंट है। तो कैसा लगा एक छोटा सा टॉपिक। और मेन जो इसका इफ़ेक्ट है वो इसमें केमिकल होता है एलिसिन नाम का। तो और अगर आपको एलर्जी है लहसुन से तो भाई मत खाओ, जिसको एलर्जी है तो हम क्या कर सकते हैं, लेकिन ऐसा कोई बहुत ज़्यादा एलर्जी होती नहीं है गार्लिक से। तो गार्लिक अपने आप में एक पूरी मेडिसिन है, एक लहसुन एक अपने आप में पूरी मेडिसिन है, एक दवा है। तो अच्छा है बॉडी के लिए, यूज़ करते रहिए, लेकिन दूसरों को देख लीजिए कि दूसरों को आपसे परेशानी ना हो, थोड़ा दूर रह के बात करिएगा अगर मुंह से खाना है, चबा चबा के खाना है तो। Thank you very much. आपका अपना DR NAVNEET KALRA लेकर आता रहेगा इसी तरह से अच्छे अच्छे topic. Please subscribe my YouTube channel. आज मैं बड़ी शराफत से वीडियो बनाया, मैंने कोई मजाक नहीं किया, मैंने कुछ नहीं किया, फिर भी अगर आप सब्सक्राइब नहीं करते तो इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। Thank you very much. आपका अपना DR NAVNEET KALRA Munna भाई एमबीबीएस लेकर आता रहेगा इसी तरह के छोटे छोटे अच्छे अच्छे टॉपिक। Thank you, bye. फिर मिलते हैं। अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। बाय।